नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में आपराधिक कानून जो है वो चेंज हो गए हैं। तीन जो हैं वो कानून आए हैं हमारे देश के अंदर। पहले वाले जो कॉलोनियल इरा के अंदर हमारे देश में जो कानून लागू थे, मतलब जो अंग्रेजों ने अपने शासन को सही ढंग से चलाने के लिए जो कानून लाए थे उन्हीं को हम फॉलो करते आ रहे थे। और अब भारत में भारत के लोगों के लिए भारतवासियों ने ही वो कानून बनाए हैं। तो आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो भारत के जो नए आपराधिक कानून आए हैं उनमें क्या-क्या चीजें हमें देखने को मिल रही हैं। देखो, सब कुछ तो नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा एक चैप्टर है ये। तो यहाँ पर जो मेजर चेंजेस हैं, जो जिनके ऊपर फोकस किया जाना चाहिए, जो हमारे एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीजें हमारी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं उन्हीं को हम डिस्कस करेंगे। बाकी जो लॉ की पढ़ाई करने वाले हैं या फिर जो लॉयर हैं वो अलग से इस विषय के बारे में कहीं से कहीं पर भी आपको ऑनलाइन में अगर आपको पता चलता है कोई कोर्स दे रहा है तो जाकर आप वहां से इन चीजों के बारे में सीख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक समझ लीजिए ब्रीफ इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि कौन-कौन से कानून किस-किस जगह पे आए हैं और उनमें क्या-क्या बड़े-बड़े बदलाव किए गए हैं और क्या-क्या कमियां हैं, क्रिटिक्स क्या कह रही हैं इनके बारे में, कभी कोई आलोचना भी कर रहा है तो किस बेस पे वो आलोचना कर रहा है। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। स्टार्टिंग में ये अटकने लग गया, कमाल है यार। ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, एक जुलाई से एक जुलाई 2024 से तीन नए आपराधिक कानून जो है वो लागू हो गए हैं। अब पिछले दिसंबर में संसद में पारित किया गया था। अभी सोचे कि एकदम से कैसे आ गए, अरे भैया दिसंबर में ये तो इनके ऊपर ड्राफ्ट तो बहुत पहले ही बन गया था, इनके ऊपर बहस बहुत पहले से ही चल रही थी। अब जो है जाके इनको जो है वो लागू कर दिया गया है। तो क्या हुआ था, पिछले दिसंबर में यानी 2023 के दिसंबर में संसद में ये पारित कर दिए गए थे। क्या-क्या पारित किया गया था? एक है Bharatiya Nyaya Sanhita, इंग्लिश और हिंदी में भी ये नाम है। अब यहाँ पर इसको लेकर भी काफी ज्यादा विवाद हो गया क्योंकि ब-, पश्चिम बंगाल कह रहे हैं देखिए हमारे अंदर म-, हमारे राज्य के अंदर मत लागू करिए। उधर जो साउथ जो स्टेट है वो कह रहे हैं कि आपने जो नाम लिखे हैं या रखे हैं इनके वो हम एक्सेप्टेबल नहीं कर सकते क्योंकि आपने हिंदी वाले नाम रख दिए हैं। वो अपनी रीजनल भाषा को लेकर, अ, परेशान है क्योंकि जो कहा गया है कि जो भी कानून आएंगे वो इंग्लिश में होने चाहिए, मतलब उनका नाम जो इंग्लिश में होने चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या दे दिया गया, Bharatiya Nyaya Sanhita दे दिया गया। तो इस करके साउथ वाले इस करके नाराज हो गए यहाँ पे। तो Bharatiya Nyaya Sanhita जिसको बीएनएस शॉर्ट फॉर्म में बोला जा रहा है, Bharatiya Nagrik suraksha Sanhita बीएनएसएस बोला जा रहा है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम जिसको बीएसए बोला जा रहा है। अब जो Bharatiya Nyaya Sanhita है वो आईपीसी की जगह पे आया, 1860 जो में लागू हुआ था Indian Penal Code, उसकी जगह पे कौन सा आ गया, बीएनएस आ गया। क्रिमिनल प्रोसीजर यानी CrPC किसकी, इसकी जगह पे आया BNSS.
फिर यहाँ पर एक एविडेंस एक्ट भी है, Indian Evidence Act जो है उसकी जगह पे आया है भारतीय सुरक्षा, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। तो यहाँ पर हम एक तो जानेंगे कि आईपीसी क्या है और सीआरपीसी क्या है, तभी आपको समझ में आएगा कि बीएनएस क्या है और बीएनएसएस क्या है, यानी बीएनएसएस क्या है। क्लियर? अब स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो ये लागू हुए थे एक जुलाई को, एक जुलाई को रात के बारह बजे यानी कि ये लागू हो चुके थे। तो सबसे पहले जो एक एफआईआर जो दर्ज हुई है वो मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के अंदर हाजीरा जो एक पुलिस स्टेशन है वहां पर, जो इसका आप एफआईआर नंबर भी देख सकते हैं। ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सोचो कि क्या ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, नहीं, ऐसा कोई एग्जाम में नहीं पूछेंगे। चोरी के ऊपर ये जो है वो दायर, दायर की गई थी एफआईआर। कितने बजे? बारह बज के दस मिनट पे ये दायर की गई थी। तो फर्स्ट एफआईआर जो है वो दायर भी की जा चुकी है। अभी आप सोचो, अब ऑब्वियसली ये वीडियो काफ़ी लेट बन रही है, एक जुलाई से मतलब कि तब तक तो बहुत ज़्यादा जो एफआईआर है वो दर्ज हो चुकी होंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को पता चल गया हाँ कहाँ पर कौन सी एफआईआर दर्ज हुई है। ये जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए, कोई एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो इतनी इंपॉर्टेंट ये चीज़ नहीं है। क्लियर? अब जहां पर आप देखेंगे पुलिस वाले, पुलिस वाले जो हैं, एक जो आपने स्टूडेंट्स देखे होंगे जो एग्जाम देने जाते हैं तो जिस तरीके की उनकी प्रिपरेशन रहती है, हाथ में किताब रहती है, तो क्योंकि अगले पल उनके एग्जाम होने होते हैं तो उनसे कोई भी चीज़ छूट ना जाए इसलिए एक तुरंत रिवीजन करने की कोशिश करते हैं। ऐसे ही स्टूडेंट्स की तरीके से आपको नजर आएंगे पुलिस वाले। एक जुलाई को ऐसी काफ़ी सारी वीडियोज़ फोटोज़ वायरल हुई जहां पर पुलिस वाले जो हैं हाथ में कानून की प्रतियां ले लेकर पढ़ रहे थे कि हाँ पर कौन सा कानून क्या कह रहा है। तो ये लोगों को अवेयर करवाने के लिए भी कि लागू का जो एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से जो नए कानून लागू हुए हैं जहां पर बाल सुरक्षा संबंधित प्रावधान बताए गए। यहाँ पर फिर वही आपके सामने बताया गया कि इन 1860 जो बना था Indian Penal Code की जगह कौन सा आ गया है, ये आपके सामने लिखा हुआ है। अब ये क्यों किया गया, क्या कारण था? जैसे मैंने स्टार्टिंग वीडियो, वीडियो के स्टार्टिंग में जैसे बोला कि देखिए हमारे जो आज़ादी का अमृत महोत्सव जहाँ पर एक उत्सव बनाया जा रहा था उसमें एक प्रतिष्ठा ली गई थी, ये पंच प्रण एक लिया गया था कि भाई जो रिमूवल करेंगे any trace of colonial mindset, कि भाई आपका औपनिवेशिक काल में जो भी माइंडसेट, जो भी चीज रह गई होगी जिससे हमें लगे कि हम गुलाम रहे थे अंग्रेजों के, कोई भी ऐसी चीज है हम उसको रिमूव करने की कोशिश करेंगे या उसे जड़ से हटा देंगे। तो उसी के तहत जो है यहाँ पर क्या किया गया था, जो पुराने कानून थे उनको बदलकर नया बना दिया गया है। अब यहाँ पर बोला गया है कि ये जो कानून है वो भारत के लोगों के लिए भारत के लोगों ने ही बनाया है। यहाँ पर क्या था, जो ये पुराने वाले थे ये अंग्रेजों ने अपने शासन को सही से चलाने के लिए भारत के लोगों पर लागू किया था। क्लियर?
अब आज़ादी के बाद से देखिए औपनिवेशिक युग के जो आईपीसी हो गया, सीआरपीसी हो गया और Indian Evidence Act हो गया, उनमें संशोधन नहीं हुए थे। मतलब तब से लेकर अब तक ऐसे ही चल रहे थे 1 जुलाई तक समझ लीजिए। उनमें बहुत बार मांग की गई कि आप इन सब चीजों के अंदर संशोधन कर दीजिए, लेकिन आपने कानूनों के अंदर कोई भी संशोधन नहीं किया था किसी भी सरकार ने, लेकिन अब जाकर वो संशोधन हुए। लेकिन जैसा कि केंद्रीय जो गृह मंत्री हैं अमित शाह जी के द्वारा ये बात बोली गई थी कि जो संहिताएं अभी लागू हुई हैं वो जो कानून है वो भारतीयों ने भारतीयों के लिए तैयार किया। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अभी जो हम कानून चला रहे हैं हमारे देश में वो हमारे लोगों के द्वारा ही बनाए गए। हालांकि क्रिटिसिज्म भी हुआ है, पी चिदम्बरम साहब ने एक बात बोली है कि आपने जो कानून जो है वो बनाए हैं वो तो एज इट इज आपने जो आईपीसी है उसमें से कॉपी कर ली, बस धाराओं के नाम जो है वो ऊपर नीचे कर दिए और एक दो नए कानून जो है आपने इसके अंदर जोड़ दिए, बाकी आपने कोई बड़ा सुधार नहीं किया। ये अपोजिशन के द्वारा एक इल्जाम लगाया जा रहा है सत्तारूढ़ पार्टी के ऊपर। क्लियर। अब एक तो चीज हमें समझनी है Indian Penal Code. अभी आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप आईपीसी और सीआरपीसी के अंदर इनके बीच में डिफरेंस समझ लीजिए कि इनमें फर्क क्या है, क्योंकि वीडियो आगे बढ़ती रहेगी आपको इनका फर्क ही नहीं पता चलेगा तो मेरी ये बात बताने का ही कोई मतलब नहीं बन जाएगा। देखिए Indian Penal Code के अंदर जैसे कि किसी ने किसी का कत्ल कर दिया, ठीक है, किसी का कत्ल कर दिया, अब ये कत्ल करने वाला जो व्यक्ति है उसको गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार करने के बाद इसके ऊपर कौन सी धारा लगेगी, किस धारा के तहत इसके ऊपर मुकदमा दर्ज होगा, वो आईपीसी बताती है। अब आईपीसी ने तो बता दिया 302 के तहत भैया क्या होगा, इसके ऊपर एक ये कत्ल के ऊपर यहाँ पर इसके ऊपर धारा लग गई। अब ये धारा लगने के बाद इसके बाद क्या कार्रवाई की जानी चाहिए, मतलब 302 तो लग गई, 302 के तहत यहाँ पर इसके ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा, लेकिन अब 302 लगने के बाद आगे की कार्रवाई कैसे होगी, पुलिस कैसे कार्रवाई करेगी, वो सीआरपीसी बताती है। ठीक है, वो सीआरपीसी बताती है। तो ये मेजर फर्क हो गया आईपीसी और सीआरपीसी के बीच में। सरकार ने उपनिवेशवाद विमुक्ति के आख्यान को छोड़ भी दे, मतलब कि अगर आप इसको हटा दें कि सरकार जो है वो कॉलोनियलिज्म को, अरे यार एक तो बोला ही नहीं जा रहा, डीकोलोनियलाइजेशन को दूर हटाने की बात कर रही है कि भाई हम कॉलोनियल इरा जो है उसके कोई भी निशान नहीं रहने देना चाहते, हम उसको हटा रहे हैं। अगर इस बात को भी छोड़ दिया जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम से डिमांड थी कि भारत के अंदर जो भी कानून है उनको अपडेट किया जाए, उनके अंदर सुधार किया जाए। हालांकि जो ये कानून आपने पारित किए हैं वो उस वक्त पारित किए थे जब भारत के अंदर अपोजिशन में जो भी लोग थे या एमपी थे, आपने ज़्यादातर वो क्या कर दिए थे, लोकसभा से बाहर कर रखे थे, सस्पेंड कर रखे थे। आपको याद होगा कि भारत के अंदर एक ऐसा दौर भी हमने देखा है जहां पर सत्तारूढ़ पार्टी जहां पर कानून लेके आ रही है उनके अपोजिशन में कुछ है ही नहीं, कोई कोई भी वहां पर तर्क वितर्क करने के लिए तैयार नहीं बैठा। क्यों नहीं बैठा? क्योंकि लोकसभा स्पीकर ने कई सारे एमपीज को बाहर का रास्ता दिखा दिया था, उनको सस्पेंड कर दिया गया था। तो वहां पर उस तहत उस टाइम में क्या हुआ था कि कुछ कुछ कानूनी विशेषज्ञों का मानना है कि हालांकि नए कानून महत्वपूर्ण बदलाव करते हैं लेकिन मौजूद कानूनों को पूरी तरह से नहीं बदलते हैं। एक तो ये बात होगी, दूसरा इनको पारित जो है वो बड़ी जल्दी से किया गया था, इनके ऊपर ज्यादा बहस नहीं की गई थी। अब नए क्रिमिनल कानून को थोड़ा संक्षिप्त में अगर हम बात करें, देखिए इसके अंदर जो है 358 धाराएं हैं, जबकि पिछले वाले यानी आईपीसी के अंदर 511 धाराएं थी। बीएनएस में कुल 20 नए अपराध जोड़े गए हैं, 33 अपराधों के लिए कारावास की सजा बढ़ाई गई है, 83 अपराधों में जुर्मानों की राशि को बढ़ाया गया है, 23 अपराधों में अनिवार्य सजा की शुरुआत, शुरुआत की गई है, 6 अपराधों में सामुदायिक सेवा, ये एक काफी इंपॉर्टेंट है, कम्युनिटी सर्विस जो है यहाँ पर ऐड की गई है, यानी कि कम्युनिटी सर्विस की आपको कोई सफाई का कार्य दे दिया, जाइए आप सफाई करिए, या आपको कोई ऐसा काम दे दिया जाएगा जो समाज के हित के लिए हो ताकि आप में वो सुधार आ जाए, तो ये चीज होगी कम्युनिटी सर्विस। साथ ही 19 धाराओं को निरस्त करके हटाया गया है। अब ये हो गया आपके सामने थोड़ा संक्षिप्त में जानकारी। Bharatiya Nyaya Sanhita, जहां पर प्रायोरिटाइज किया गया विक्टिम्स के राइट को, विक्टिम्स के राइट को कैसे प्रायोरिटाइज किया गया कि भाई अगर हमने ऐसी कोई चीज लेके आए, मतलब कि किसी के ऊपर केस चल रहा है, उसके ऊपर 7 साल की सजा का प्रावधान है, अब अब सात साल से, सात साल या सात साल से ज्यादा का प्रावधान है, तो यहाँ पर जो विक्टिम है उससे सलाह मशवरा यानी उसको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, अगर यहाँ पर इसकी सजा को कम करना है या फिर इसको रिहा करना है तो यहाँ पर विक्टिम से पहले पूछा जाएगा, तो ये एक प्रायोरिटी दी गई है। साथ ही साथ यहाँ पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी, अगर कोई क्राइम जो है वो बच-, औरतों के खिलाफ, बच्चों के खिलाफ या जो वेलनरेबल ग्रुप है उनके खिलाफ अगर कोई भी क्राइम होता है तो वहां पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी जो है बरती जाएगी। क्लियर। इसके अलावा Bharatiya Nagrik suraksha Sanhita 2023 में देखिए यहाँ पर strengthen mechanism for victim assistance, protection, compensation and rehabilitation through one stop crisis centre, protection officer, counsellors and shelters. मतलब कि जो भी विक्टिम है उनकी सहायता, उनकी प्रोटेक्शन, उनको कंपनसेशन देना, उनको वापस समाज के अंदर शामिल करना, ये सारी की सारी जो है वो एक ही जगह पे लाके कोशिश की गई है कि आपको दर दर भटकनी, भटकना ना पड़े। साथ ही साथ आपको एक सुरक्षा दी जाएगी, साथ ही साथ आपको काउंसलिंग दी जाएगी, आपको रहने की व्यवस्था दी जाएगी, ये सारी चीजें जो है यहाँ पर की गई हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 introduction introduce modern practice like यहाँ पर साइबर फोरेंसिक्स हो गया, डीएनए फोरेंसिक्स हो गया and electronic evidence recording and presentation during investigation and court trial. यहाँ पर एक चीज जो ऐड की गई है कि जो पुलिसमैन है, पुलिस ऑफिसर जो है, यहाँ पर अपने साथ क्या रखेंगे, एक कैमरा रखेंगे, कैमरे से वीडियो फोटो ये सारे रिकॉर्ड करेंगे। इवन इनके लिए पुलिस वालों को एक लंबी एक ट्रेनिंग भी दी गई थी कि आपको अगर वीडियो नहीं बनानी आती है, फोटो नहीं खींचनी आती, या फिर कैसे आप वीडियो बनाएंगे, कैसे आप फोटो खींचेंगे, इसकी एक बाकायदा ट्रेनिंग भी दी गई है।
तो बीएनएस में जो नए अपराध जो है वो जोड़े गए हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए बीएनएस में कुछ नए अपराध जो पेश किए गए हैं, जहां पर एक आता है हमारे सामने क्लोज 69 यानी धारा 69 जोड़ी गई है, जिसमें बोला गया है धोखेबाज साधनों के इस्तेमाल से यौन संबंध बनाने को दंडित करना, यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स को यहाँ पर पनिश किया गया। कैसे? आपने धोखे तरीके से, धोखेबाज तरीके से महिला का यूज किया। कैसे बोला गया है? इसमें जो प्रावधान है, इसकी जो प्रोविजन है वो इस तरीके से है। देखिए जो भी कोई, जो भी कोई धोखे से या किसी महिला से शादी करने का वादा करके बिना उसे पूरा करने के इरादे के उसके साथ क्या करता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स बनाता है, यानी यौन संबंध बनाता है, तो उसे 10 साल तक की कैद की सजा दी जाएगी, जुर्माना भी उस पर लगाया जाएगा। धोखेबाज साधनों में क्या-क्या चीजें आ सकती हैं? धोखेबाज साधनों में आ सकता है कि आपने किसी महिला को बोला आपको नौकरी दे दूंगा, आपने किसी को बोला अरे भैया आपको प्रमोशन दे दूंगा, झूठा वादा कर दिया उसका। उसके अलावा आपने प्रलोभन या पहचान छुपाकर शादी करने की बात, बात कर दी। अब यहाँ पर इसके क्रिटिक्स यानी कि जो आलोचक हैं उनका कहना है कि इस म-, इससे क्या होगा कि भाई किन्हीं दो लोगों ने आपसी सहमति बनाई है, आपने उन दो लोगों के बीच में जो सहमति बनाई गई है उन संबंधों को भी अपराध माना जा सकता है। इससे क्या होगा, इससे लव जिहाद की कहानी को बढ़ावा मिल जाएगा। इसके अलावा बीएनएस में बोला गया 103, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सेक्शन क्लोज 103 जो बोला गया है, जिसमें यह बात बोली गई कि पहली बार नस्ल, जाति या समुदाय के आधार पर अगर हत्या हो गई तो इसको अलग अपराध के रूप में मान्यता दी गई है। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को लिंचिंग के लिए एक अलग कानून पर विचार करने का निर्देश दिया था। नए प्रावधान से अब ऐसे अपराधों को कानूनी मान्यता मिल सकेगी जिनमें हाल ही के वर्षों में वृद्धि हुई थी, यानी लिंचिंग को भी एक तरीके से यहाँ पर कानून की दृष्टि में उसको एक कह सकते हैं कि वहां पर भी एक अलग से सजा का प्रावधान किया जा सकता है। क्लियर हुआ? अब बात कर लेते हैं safeguarding rights and strengthening justice trial in absentia, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। अगर कोई मान लीजिए कोई अपराधी जो है, एक्यूज जो है वो कोर्ट में आए नहीं, हियरिंग के टाइम पे वो मौजूद ही नहीं है, तो एब्सेंट है, तो एब्सेंट के टाइम में भी भाई साहब ऐसा है कि वहां पर मुकदमा चलाया जाएगा। अब मुकदमा इसलिए चलाया जाएगा क्योंकि इतने सारे पेंडिंग केस हैं। आप तो मतलब सोच लीजिए कोई एक्स बंदा है वो आ ही नहीं रहा, तो इसके चलते इसकी फाइल तो बढ़ती चली गई ना, तो आ नहीं रहा तो एक पेंडिंग केस में बन गया। अब इतने सारे पेंडिंग केस ऑलरेडी हमारे कोर्ट के अंदर मौजूद हैं, तो इस चीज को हटाने के लिए अगर वो बंदा एब्सेंट है तब भी उसके खिलाफ जो वहां पर ट्रायल चलेंगे और वहां पर उसके खिलाफ सजा सुनाई जाएगी, ये बात बोली गई। हालांकि बोला गया है court shall not commence the trial unless 90 days have passed since forming the charge, the ensure ample time for the accused to aware of the proceeding। मतलब कि एक प्रॉपर टाइम दिया जाएगा एक्यूज्ड को कि आपके खिलाफ ट्रायल जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं, तो कृपया करके आप प्रेजेंट हो जाइए कोर्ट के अंदर, ये बात बोली गई है।
Safeguarding rights, strengthening justice. Police can not detain without explanation for more than 24 hours. भाई साहब किसी को भी आप डिटेन नहीं कर सकते बिना उसके एक्सप्लेनेशन के 24 घंटे से ज्यादा। An arrest person can be produce before any magistrate regardless of jurisdiction. मतलब ये कोई भी मैजिस्ट्रेट है आपकी, मतलब पुलिस वाले के, पुलिस ऑफिसर के आसपास या पुलिस थाने के आसपास या फिर जहां पर भी पकड़ा गया उसके आसपास जो है कोई भी मैजिस्ट्रेट है, आप उनसे परमिशन ले सकते हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले जिसका ज्यूरिडिक्शन होता था उन्हीं के अंडर जो है वो उनसे परमिशन लेनी पड़ती थी। अब यहाँ पर किसी भी मैजिस्ट्रेट से आप जो है वो परमिशन ले सकते हैं। क्लियर। यहाँ पर बोला गया section 170 of BNSS provide that detention should not exceed 24 hours when police make an arrest to prevent commission of a cognizable offense. Clear हुआ आपके सामने? अब ये हो गया आपके सामने। देखिए शॉर्ट शॉर्ट चीजें हैं कि 15 दिन जो है यहाँ पर पुलिस रिमांड को टेकन इन होल और a part of first 40 to 60 और या फिर 60 टू 90 डिटेंशन पीरियड, इसको भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। Bail can not be denied just for witness identification of and police custody can not be taken within accused in bail. अगर कोई एक्यूज जो है वो बेल पर है तो पुलिस उसको कस्टडी में नहीं ले सकती, ये बात बोली गई है। Police now have discretion to handcuff. अब पुलिस के पास एक और अधिकार दे दिया गया है कि आप चाहें तो किसी भी अपराधी को आप हथकड़ी पहना सकते हैं या बिना हथकड़ी के आप उसको कोर्ट में ले जा सकते हैं। ये सब चीजें इसलिए हुई थी क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया था भाई जिन कईयों को हथकड़ी नहीं पहचानी जा रही थी, पहनाई नहीं जा रही थी, जिसके करते क्या हो रहा था कि कई जो लोग हैं या फिर जो अपराधी जो वो भागने की कोशिश करते थे और वो भाग जाते थे। क्लियर हुआ? अब देखिए बीएनएसएस में एक और बड़ा बदलाव जो किया गया है वो है एक ऑर्गेनाइज क्राइम और टेरर को लेकर एक नया कानून जो यहाँ पर लाया गया है। हमने देखा था कि हमारे पास एक यूएपीए है, यूएपीए मतलब कि unlawful activity prevention act for terrorism, terrorism के लिए तो ये हो गया हमारे सामने। तो बीएनएस में क्या किया गया है, एक ऑर्गेनाइज क्राइम और टेरर को लेकर कानून बनाया गया है। जो टेररिज्म को लेकर जो बीएनएस में कानून आया वो सेम टू सेम यूएपीए वाला हो गया, ठीक है। और ऑर्गेनाइज क्राइम, देखिए ऑर्गेनाइज क्राइम में जैसे स्टेट जो गवर्नमेंट होती है ना, जो राज्य जो सरकार होती है, जैसे उन्होंने अपने लिए बना रखा है, जैसे Maharashtra control for organise crime act आया हुआ है। ऑर्गेनाइज क्राइम क्या होता है? ऑर्गेनाइज क्राइम मतलब कि जहां पर लोग जो है एक ऑर्गेनाइज तरीके से, एक सिस्टम में, सिस्टम तरीके से क्या है, किसी क्राइम को अंजाम देते हैं। जैसे कि उनको किडनैपिंग करनी है, किसी को रॉबरी करनी है, किसी को व्हीकल थेफ्ट करना है, यानी एक्सटॉर्शन करना है, लैंड ग्रैबिंग करनी है, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग करनी है, इकोनॉमिक ऑफेंस हो गया, साइबर क्राइम हो गया हमारे सामने, सीवियर कॉन्सिक्वेंसेज हो गया, ट्रैफिकिंग इन ट्रैफिकिंग इसमें जो लोगों की ट्रैफिकिंग होगी, ड्रग्स की होगी, इलिसिट गुड्स हो गए यानी कि इलीगल सामान हो गया, सर्विसेज हो गए, वेपन हो गए, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गए, रैकेट फॉर प्रोस्टिट्यूशन के लिए या फिर फिरौती के लिए। यहाँ पर एक चीज और बोली गई है कि आपने जो ये बात बोली है ना साइबर क्राइम, इसको आपने परिभाषित नहीं किया, अभी इसको परिभाषित करना बाकी है। क्लियर।
अब धारा 304 का क्लोज सब क्लोज एक में परिभाषित में यहाँ पर स्नैचिंग को चोरी से अलग कर दिया गया, एक नया अपराध बना दिया गया। स्नैचिंग को अब चोरी से अलग माना जाएगा। अब यहाँ पर क्या आ गया है, स्नैचिंग और चोरी इन दोनों के लिए तीन साल की सजा का प्रावधान किया गया है। चोरी की परिभाषा आपके सामने लिखी गई है कि चोरी करने के लिए आपराधिक अचानक क्या करता है या जल्दी से या जबरन किसी व्यक्ति या उसके कब्जे से कोई चल संपत्ति या मूवेबल मूवेबल जो प्रॉपर्टी है वो अपने पास जब्त कर लेता है या सुरक्षित करता है या छीन लेता है, उसको चोरी या स्नैचिंग में इंक्लूड किया गया है। स्नैचिंग और चोरी दोनों के लिए तीन साल की सजा का प्रावधान किया गया। तो बी एन एस, ये बी एस अलग है, यहाँ पर बी एन एस ही है। अब बी एन एस में क्या किया गया है कि प्रावधानों को पुनर्व्यवस्था विधायी मंशा को दर्शाती है। मतलब कि यहाँ पर जिस तरीके से कानून को देखिए, आपने सबसे पहले किसको प्रायोरिटी दी, पहले प्रायोरिटी दी आपने राजद्रोह को, कोई भी देश के खिलाफ ना बोले। फिर आपने प्रायोरिटी दे दी भाई महिलाओं के खिलाफ अगर कोई भी अपराध होता है तो हम उसे नहीं सहेंगे। फिर आपने प्रायोरिटी दे दी अरे बच्चों के खिलाफ कोई अपराध होगा तो हम उसे नहीं सहेंगे। तो ऐसे सीक्वेंस बना दिया। अब पहले ये आईपीसी के अंदर होता था, आईपीसी के अंदर, ठीक, इसको क्या किया गया, इसको ठीक किया गया या फिर इसमें सुधार किया गया बीएनएस के अंदर। यहाँ क्या किया गया कि देखिए, offence against state comes before offence against women and offence against body. IPC के अंदर क्या होता था कि ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट यानी कि आपने देश के खिलाफ अगर कोई भी गैर कानूनी काम किया है वो पहले आएगा। अगर आपने ऑफेंस अगेंस्ट वुमेन यानी औरतों के खिलाफ कोई काम किया, औरतों को मतलब कि उनके खिलाफ कोई आपने अपराध कर दिया तो वो सेकंड नंबर पे आएगा, फर्स्ट नंबर पे कौन आएगा, स्टेट आएगा। लेकिन बीएनएस में क्या किया गया है, बीएनएस के अंदर महिलाओं को पहला स्थान दिया गया है। तभी तो बोला गया है जीरो टॉलरेंस पॉलिसी हम अपनाएंगे महिलाओं के खिलाफ अगर कोई अपराध होता है। यहां पर यह बात बोली गई है। क्लियर हुआ? तो ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं कि जो इसमें नई सीमा, समय सीमा जो प्रक्रिया है वो बढ़ाई गई है, इसमें काफी सारे बदलाव किए गए हैं। देखिए बी एन डबल एस में एक बात बोली गई है कि पुलिस हिरासत चल रहा है ना, ओके, पुलिस हिरासत में हिरासत की अवधि जो सीआरपीसी में पंद्रह दिन थी उसकी अब बढ़ाकर कितनी कर दी गई, नब्बे, नब्बे दिन कर दी गई। देखिए सीआरपीसी की जो धारा एक सौ, एक सौ सड़सठ यानी एक सौ सड़सठ का सब क्लोज टू के अनुसार किसी आरोपी को पुलिस हिरासत में पंद्रह दिन से आप अधिक नहीं रख सकते। फिर उसके बाद उसको जुडिशियल कस्टडी में भेजना पड़ता है। जुडिशियल कस्टडी और पुलिस कस्टडी अलग होती है। जुडिशियल कस्टडी के अंदर क्या होता है, एक अपराधी जिसके ऊपर ट्रायल चल रहा है उसको जेल में रखा जाता है, ठीक है, तो वो पुलिस के पास नहीं रहता। अब पुलिस को अगर उससे कोई पूछताछ करनी है तो वो कोर्ट में जाएगी, कोर्ट में जाकर कोर्ट की परमिशन लेगी, तब उसको जुडिशियल कस्टडी से फिर उसको पुलिस कस्टडी में भेजा जाएगा। क्लियर हुआ? तो यहां पर क्या बोला गया कि पहले क्या होता था सीआरपीसी में तो 15 डेज की जो पुलिस कस्टडी होती थी। अब इसको 15 डेज क्यों किया गया था सीआरपीसी के अंदर, उसमें यह बोला गया था कि भाई पुलिस को अपनी जांच जो है वो समय में ऑब्वियसली पूरी करनी होगी, क्योंकि उनके पास 15 दिन है। 15 दिन आप जो एक्यूज, आपने जो किसी भी क्रिमिनल को पकड़ा है वो एक्यूज जो है आप उनसे उगलवा लीजिए। उगलवाएंगे कैसे? ऑब्वियसली टॉर्चर के तरीके से उगलवाएंगे या फिर आप उसके ऊपर प्रेशर डालेंगे। जिस तरीके से भी आपको उगलवाना है, उससे जो चीज़ें इन्फॉर्मेशन लेनी है आप ले लीजिए। आपके पास पंद्रह दिन होंगे। अभी पंद्रह दिन इसलिए दिए जाते थे क्योंकि ऑब्वियसली टाइम कम है, काम जल्दी जल्दी करना है, तो पुलिस जो है कोई कहीं ना कहीं हथकंडे अपनाती थी। तो अब यहाँ पर ये इसलिए किया जाता था, पंद्रह दिन दिए हुए इसलिए जाते थे क्योंकि इससे क्या हो जाता कि हिरासत के अंदर मौत भी होती थी। अब उसको कम करना था, किसी को जबरदस्ती स्वीकार करवाना कि भाई तूने ये क्राइम करा है, इसको रोकने के लिए पंद्रह दिन दिए जाते थे। अब इसको क्या कर दिया गया, इसको नब्बे दिन कर दिया गया। क्लियर। अमित शाह जी ने यह बात भी बोली संसद के अंदर, बी एन डबल एस मुकदमों को पूरा करने के लिए सख्त सीमा लाकर पीड़ित केंद्रित दृष्टिकोण अपनाता है। मतलब कि यहाँ पर जो है जो विक्टिम सेंट्रिक अप्रोच अपनाई गई है जो नए कानून आए उसके अंदर। जैसे मैंने कहा ना, बी एन डबल एस में यह भी कहा गया है कि जिन मामलों में सजा सात वर्ष या उससे अधिक है वहां सरकार द्वारा मामला वापस लेने से पहले, भाई हम मामला वापस ले रहे हैं, हम इसको रिहा कर रहे हैं, इसमें क्या होगा, पीड़ित से पीड़ित की सुनवाई को अवसर दिया जाएगा। जो विक्टिम है उससे उसकी पहले सुनी जाएगी कि हाँ आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या इच्छा है। तो वहां पर एक काफी बढ़िया अप्रोच अपनाई गई है। अनुपस्थिति मुकदमा, जो अभी मैंने आपको बताया ना, ट्रायल इन एब्सेंटिया, यानी एब्सेंट के अंदर ट्रायल चलना, जहां किसी अपराधी के आरोपी व्यक्ति पर किसी उसकी अनुपस्थिति में मुकदमा चलाया जा सकता है। ऑब्वियसली मुकदमा चलाया जाएगा, वो, वो चीज पेंडिंग में नहीं रहेगी, उसे दोषी ठहराया जा सकता है। हालांकि उसके राइट्स का भी ध्यान रखा गया है, जैसे कि अदालत में वो मौजूद था, उसने अपने, उसने सभी अपराधों के लिए निष्पक्ष सुनवाई के लिए अपने अधिकार को छोड़ दिया है। बी एन एस एस में एक और नया परिचय इस चीज को दिया गया है, जबकि यू, अरे यार ये चल रहा है ना, ओके। अब एक और सबसे बड़ा बदलाव यहाँ पर किया गया। देखिए आपको पता है कि हमारे देश में अभी हाल ही में लोकसभा के चुनाव हुए, तो लोकसभा के चुनाव में अमृतपाल सिंह, अमृतपाल सिंह जो है वो पंजाब की कॉन्स्टिट्यूएंसी से, पंजाब में एक मुझे नाम नहीं याद आ रहा, वहां से वो जीत कर आ गया। तो लगभग ढाई लाख वोटों से वो जीत कर आया। अब वहां से अमृतपाल जिसको गिरफ्तार करके असम के डिब्रूगढ़ जेल के अंदर जिसको बंद किया गया है, तो ये क्या था, ये बंदा जीत के आया लोकसभा इलेक्शन में, लोकसभा ऑब्वियसली ये एमपी बन गया, इसको माननीय भी कहना पड़ रहा है। अभी इसने हाल ही के अंदर संसद में आके शपथ भी ग्रहण की है। अब ये क्या हुआ, अभी आपके अंदर मन ये खून खोलेगा ये जानकर कि अमृतपाल जो है वो एक खालिस्तानी है, यानी कि खालिस्तान को सपोर्ट करता है। ये इसके आपने इंटरव्यू भी देखेंगे जिसमें ये साफ बोलते हैं कि मैं भारत के संविधान को मानता ही नहीं हूं, मुझे तो खालिस्तान चाहिए। ये इस तरीके का इंसान जो भारत का टुकड़े करने की बात करता है, तो यहाँ पर भिंडरावाला की जो ये फॉलोवर है, साफ बोलता है कि मैं भिंडरावाला को फॉलो करता हूँ। तो इस तरीके का इंसान जो है, जिसके इसके ऊपर ऑब्वियसली यूपीए के तहत जो है वो मुकदमा चलाया भी जा रहा है, तो जहां पर इनके ऊपर ये मुकदमा चल रहा है, हालांकि ये एक्यूज्ड है, इसके ऊपर चीजें अभी आ, कानून जो है अपराध सही से अभी तक, मतलब ऑब्वियसली क्योंकि इतने ज़्यादा पेंडिंग केस हैं, यहाँ पर इसके ऊपर केस चल रहा है, इसको अभी तक सजा नहीं दी गई है, इसको अपराधी अभी तक घोषित नहीं किया गया है। आने वाले टाइम में जो कोर्ट के ऊपर अब ऑब्वियसली उनके ऊपर अब दबाव आएगा कि आप जल्दी से जल्दी इसके ऊपर फैसला करिए। तो यहाँ पर ये जब जीत के आया, इसने संसद में आके एक शपथ भी ली, तो ये सबसे बड़ा एक तमाचा ही है भारत के लोगों के ऊपर कि यार जो देश के टुकड़े टुकड़े होने की बात करता है वो भारत की संसद में आके शपथ लेके चला जाता है और उसे माननीय कहना पड़ता है। तो ये अमृतपाल सिंह के ऊपर जैसे ये कानून जो लगाया गया, यहाँ पर ये भारत के अंदर सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कानूनों में कि इन तरीके के लोगों को छूट दी जाती है कि आप जाके इलेक्शन लड़ लीजिए, लेकिन आपको वोट डालने का अधिकार नहीं है। तभी इसको इलेक्शन लड़ने की अनुमति थी और इसने इलेक्शन लड़ा। हालांकि ये जेल में रहा, इसके माँ बाप ने प्रचार किया और ये जीत के निकला। अब क्या किया गया है नए कानून के अंदर कि अगर आपके ऊपर कोई भी अगर टेररिज्म का, टेररिज्म से रिलेटेड अगर कोई कानून आपके ऊपर, मुकदमा आपके ऊपर चल रहा है, तो आप प्रूफ करिए कि आप गिल्टी नहीं है। ये अब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं हो जाती कि वो आपको गिल्टी प्रूव करेंगे, तो अब आपको खुद को प्रूव करना होगा कि आप गिल्टी नहीं है। तो इस तरीके के कानून सो कानून से क्या होगा, इन जैसे लोगों को रोका जाएगा। अब आने वाले टाइम में ये क्या होंगे कि भाई ऑब्वियसली लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ पाएंगे और भारत की संसद में आके ये इस तरीके के माननीय नहीं कहलाएंगे। ठीक है, ये टेररिज्म के अंदर किया गया कानून है। ठीक है, बीएनएसएस में वैधानिक जमानता को के प्रावधान को भी हटा दिया गया। वैधानिक जमानता क्या होती है इसको समझाता हूँ। देखिए, अगर किसी आरोपी के नाम पर एक से ज्यादा अपराध दर्ज हैं, देखिए CrPC में एक बात बोली गई थी कि आरोपी को वैधानिक जमानत दी जाएगी, यानी स्टेचुरी बेल दी जाएगी। स्टेचुरी बेल क्या होती थी कि अक्यूज्ड है, देखिए आपको समझना है एक्यूज्ड क्या होता है। एक्यूज्ड यानी कि जिसके ऊपर मुकदमा चल रहा है, ये अभी क्रिमिनल नहीं है, इसके ऊपर अभी तक आ, ये साबित नहीं कर पाए हैं कि ये इसी ने वो क्राइम किया था, ये एक्यूज्ड है, उस अपना मतलब इसके ऊपर इल्जाम है कि इसने ये काम किया होगा, उस श्रेणी में है ये। तो यहाँ पर एक्यूज जो होता है जिसने भाई अभी ट्रायल इसके ऊपर चल रहा है और ट्रायल के तहत जो है भाई मान लीजिए आपने इस इस एक्यूज ने जो भी क्राइम किया था उसके ऊपर इसको सजा होनी थी, कोई पर्टिकुलर सजा होनी थी, मान लीजिए पांच साल की सजा होनी थी, लेकिन इस एक्यूज ने ट्रायल ट्रायल के अंदर ढाई साल से ज्यादा तो जेल के अंदर निकाल दिए। आप जेल के अंदर निकाल दिए तो यहाँ पर स्टेचुरी बेल का प्रावधान था कि भाई आप क्या कर दीजिए, इस इंसान के ऊपर ट्रायल चल ही रहे हैं, इतने जेल में इतनी सजा एज ए ट्रायल के तौर पर काट दी, एक्यूज के तौर पर काट दी कि भाई जो सजा इसको दी जानी थी उससे ढाई साल तो ये निकाल चुका है, तो आप इसको क्या पता जो ट्रायल है वो चल रहे हैं और लास्ट में मिले कि एक्यूज जो है वो बेगुनाह था, जिससे क्या है कि इसने इतने ढाई साल इसके बर्बाद हो गए, इससे बेटर ये है आने वाले ढाई साल से इनको बचाया जा सके, तो इसको एक स्टेचुरी बेल दी जाती थी। लेकिन अब क्या गया, इसको खत्म कर दिया गया। अब दिल्ली हाईकोर्ट ने पिछले महीने जो था जेएनयू में जो छात्र शर्जील इमाम था उसको इसी के तहत जो स्टेचुरी बेल के तहत जो जमानत दी गई थी। <coughs> ठीक है, क्लियर हुआ आपको ये सब चीजें, स्टेचुरी बेल क्या होती है।
अब एक सकारात्मक पक्ष भी हम देखते हैं इन जो कानूनों में बोला गया, फिर इसके क्रिटिसिज्म भी देखेंगे कि जो इसके भाई इसके अंदर क्या क्या चीज़ें चीज़ें हैं जो छोड़ दी गई, उनके ऊपर फोकस किया जाना चाहिए था। देखिए, नए कानूनों में प्रमुख सकारात्मक बदलाव में से एक है कुछ अपराधों के लिए सजा के वैकल्पिक रूप के लिए सामुदायिक सेवा की शुरुआत करना, यानी कि कुछ ऐसे क्राइम हैं जिनको लेकर कम्युनिटी सर्विसेज जो है वो दी गई हैं। अब कम्युनिटी सर्विसेज में जैसे कि कौन कौन से कौन कौन सी जो आपने अपराध कर दी वो आएंगे, जैसे छोटी मोटी चोरी हो गई या आपने डिफेमेशन हो गया, यानी किसी के बारे में गलत बोल दिया, आपने उसकी रेपुटेशन को घटाने का काम कर दिया, या किसी सरकारी अधिकारी को आपने कार्य करने से रोका है, खुद को आत्महत्या करने का प्रयास किया, तो वो सब चीज़ें इसके अंदर आएंगी। अब हालांकि ये चीज़ स्पष्ट नहीं की गई है कि जो जेल की जो सजा है यानी कि जो कम्युनिटी सर्विसेज है उन जो किन को चुना जाएगा, कौन से अपराध जो है यहाँ पर लाए जाएंगे। हाँ, हालांकि छोटी मोटी डेफिनेशन दी गई है लेकिन अभी तक इसको क्लियर नहीं किया गया। अभी आपने देखा होगा कि हमारे देश में जो जो भी जो लोग जेल के अंदर बंद है उसमें तीन चौथाई जो लोग हैं वो ट्रायल के अकॉर्डिंग है, मतलब तीन चौथाई मान लीजिए चार लोग जो है वो पूरे देश के अंदर जेल में है, चार लोग जे लोग जेल जेल में है, इसमें से तीन चौथाई यानी कि तीन लोग जो है ऐसे हैं इन चारों में से जो ट्रायल के ऊपर चल रहे हैं, मतलब उनके ऊपर अभी तक ये पुख्ता नहीं हो पाया है कि इन्होंने ये क्राइम किया है। तो यहाँ पर बोला गया है कि एक बढ़िया चीज है कि आपने कम्युनिटी सर्विसेज लेके आए, लेकिन ये किनको दी जाएगी किनको नहीं दी जाएगी ये अभी तक पूर्ण रूप से बताया नहीं गया है। ये सिर्फ और सिर्फ न्यायाधीशों के विवेक पर छोड़ दिया गया कि आप डिसाइड कर लीजिए आपको किनको ये कम्युनिटी सर्विसेज देनी है। जैसे कि आपने अभी कम्युनिटी सर्विसेज के तौर पर देख सकते हैं कि ये बाहर के देशों में चलता है कि उनको सफाई के ऊपर दे दिया कि आप सफाई करके आ जाइए, यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर जगह दे देंगे, तो वो एक बाहर के देशों में मैंने देखा है ऐसा। साथ ही नाबालिग पत्नी के साथ, ये एक नई चीज है जो इसमें ऐड की गई है कि जो नाबालिग पत्नी है उसके साथ अगर यौन संबंध बनाया जाता है तो उसको बलात्कार की कैटेगरी में लाया गया है। आप आईपीसी ने वैवाहिक बलात्कार के केवल एक अपवाद बनाया था कि 15 साल से कम उम्र की पत्नी के साथ संभोग, मतलब आईपीसी में बोला गया था कि 15 साल से कम है तो उसको उस बलात्कार की कैटेगरी में डाला जाएगा, अन्यथा 15 साल है या 15 साल से ऊपर उसको नहीं डाला जाएगा। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि जो आपने 15 साल की जो सीमा रखी है ना वो पोक्सो एक्ट के तहत एकदम अपोजिट है। पोक्सो एक्ट में तो 18 साल माना गया, 18 साल या 18 साल से कम उम्र के बच्चे को लाया गया है वहां पर, तो आप तो 15 साल की यहाँ पर बच्ची को छूट दे, मतलब छूट गया, उस इंसान को छूट दे रहे हैं कि जो 15 साल की बच्ची है उसके साथ अगर यौन संबंध बनाता है तो उसको पोक्सो एक्ट में नहीं लाया जाएगा, उसके खिलाफ कोई अपराध नहीं लिया जाएगा अगर उसकी उसकी साथ शादी हुई है। तो ये जो चीज है 15 से 18 साल के जो आपने गैप छोड़ रखा था, जो ग्रे एरिया था, उसको जो है वो नए कानून में शामिल कर लिया गया है। क्लियर। भीड़ द्वारा की गई हत्या के अपराधों को शामिल करना भी एक महत्वपूर्ण है और इस तरह की जो घृणा अपराधों की विधायी स्वीकृति का संकेत देता है। मुकदमों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर जोर, जल्दी से जल्दी सुनवाई के लिए समय समय सीमा निर्धारित करने से न्याय जो है वितरण में सुधार होना चाहिए।
बहुत बढ़िया चीज़ें की गई है। एक टाइम पीरियड जो है यहाँ पर सेट किया गया है कि इतने टाइम में जो चीज़ें वो हो जानी चाहिए, लेकिन उनकी सफलता कब होगी? जब इनको वाकई में जमीनी स्तर पर एक इम्प्लीमेंट किया जाएगा। हाँ, इनके ऊपर काम हो रहा है। हमारे देश में बहुत सारे बढ़िया बढ़िया कानून भी हैं, लेकिन उन कानून का हम करें भी क्या जब तक उनका सही से इम्प्लीमेंटेशन ही ना हो। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने, ये ऑलरेडी मैं चीजें आपको बता चुका हूँ। न्यू क्रिमिनल लॉ हो गया, विल प्रोटेक्ट वुमेन्स राइट हो गया, the light the light of justice, यहाँ पर ये सब चीजें हो गई। यहाँ पर देखिए judgement in criminal case within 45 days of complaint of trial, completion of trial, मतलब कि आपने ट्रायल कंप्लीट हो गया तो 45 दिन के अंदर आप उसके ऊपर अपना जजमेंट दीजिए। Charges to be framed within 60 days of first hearing, मतलब कि जल्दी से जल्दी चार्जेस जो है वो जल्दी लगाए जाएं फर्स्ट हियरिंग के 60 दिन के अंदर अंदर। तो यहाँ पर एक टाइम फ्रेम जो है वो सेट किया गया है। Clear. Adequate provision for protection of dignity of rape victim, यहाँ पर क्या बोला गया है, statement of rape victim to be recorded by female police officer in the presence of her guardian और रिलेटिव, यानी कि कोई रेप विक्टिम है उनसे आपने स्टेटमेंट लेनी है तो एक फीमेल ऑफिसर लेगी और तब लेंगी जब उस रेप विक्टिम के साथ उनके कोई गार्डियन या फिर वहां पर उनके कोई रिलेटिव होंगे। Medical report of victim within 7 days होनी चाहिए। प्रोविजन ऑफ इम्प्रिजनमेंट और death penalty for gang rape of a victim below 18 year of age. Clear हुआ? यहाँ पर सीधा ही उनको बोल दिया गया है भैया यहाँ पर इनको क्या होगा, उम्र कैद या फिर डेथ पेनल्टी दी जाएगी। FIR can be registered from anywhere, यहाँ आप एफआईआर जो है वो कहीं पर भी करवा सकते हैं। Zero FIR has been institutionalise, मतलब कि आप कहीं पर भी भारत के किसी भी कोने में हो, आपके कहीं पर भी आपके साथ क्राइम हुआ है तो आप कहीं पर भी जाके अपनी रिपोर्ट कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो कुछ एक जो धाराएं बदली गई हैं उनके ऊपर हम फोकस कर लेते हैं। देखिए मर्डर की जो धारा पहले जो आईपीसी में 302 थी वो बीएनएस में क्या हो गई, 101 हो गई। धोखाधड़ी में 420 थी जिसको हम कहते हैं कि 420, अब वो क्या हो गई, 318 हो गई। रेप में 375 थी, अब वो 63 हो गई। गैंग रेप में 376 का क्लोज डी थी, अब वो 70 हो गई। गैर कानूनी सभा जो वो 141 से 144 में आती थी, अब वो 187 से 189 में आते हैं। दंगे जो वो 146 में आते थे वो अब 191 में आने लगे। दहेज हत्या 304 के बी में आती थी, अब वो 80 में आ गई। हत्या का प्रयास 307 में आता था, अब वो 109 में आ गया। मानहानि थी 499 में आती थी, वो 356 में आ गई। किडनैपिंग 359 में आती थी, वो 137 में आ गई। हमला 351 में आता था, वो 130 में आ गया। पीछा करना 354 के डी में आता था, वो 78 में आ गया। क्लियर हुआ है आपके सामने। अब जबरन अप्राकृतिक संबंध बनाना अब गैर कानूनी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर अडल्ट्री को भी क्रिमिनल कानूनों से हटा दिया गया है, जिससे अब ये अपराध नहीं है। बच्चों से जुड़े अधिकतर अपराधों में लैंगिक असमानता को हटाया गया, लड़के लड़कियों दोनों को बराबरी अधिकार मिलेंगे। इसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे आगे चल के, इसके ऊपर भी एक बात बोली गई है।
आईपीसी की धारा 310 ठगों के खिलाफ कानून को खत्म कर दिया गया है। इन अपराधों को दूसरी संबंधित धाराओं में दर्ज किया गया है। अब यहाँ पर एक बात बोली गई है, किडनैपिंग के मामलों में लड़के लड़कियों की उम्र 18 साल तय की गई। इसके मुताबिक अगर कोई व्यक्ति 18 साल के कम उम्र का, चाहे वो लड़का हो या लड़की, उनको उनके संरक्षण की मर्जी, यानी कि जो भी उनका गार्डियन है उनकी मर्जी के बगैर बहला फुसला कर ले जाता है, यानी किडनैपिंग करता है, तो धारा 137, 138 के तहत 7 साल की सजा और जुर्माना हो सकता है। इन मामलों में अब महिला पुलिस अधिकारी बयान दर्ज करेंगी और जांच संभालेंगी। पहले आईपीसी में इस अपराध के लिए लड़के की उम्र जो थी वो 16 साल थी और लड़कियों की उम्र क्या थी, 18 साल थी। अब इनको क्या कर दिया गया, सेम कैटेगरी में, यानी कि 18 साल एक बराबर कर दिया गया है। पी चिदम्बरम साहब ने यह बात भी बोली थी कि आपने बहुत सारे कानून तो ऑलरेडी 90 टू 99% जो है वो सो कॉल्ड आईपीसी सीआरपीसी से उठा लिया, आपने नया क्या कर दिया। इससे बेटर तो ये होता ना कि आप उसके अंदर कुछ नए प्रावधान ही डाल देते, तो इसमें आपने नया लाके क्या कर दिया, यह बात बोल दी इन्होंने। Bharatiya Nyaya Sanhita में 18 साल से कम उम्र के बच्चों की वेश्यावृत्ति के लिए खरीद फरोख्त करने पर Bharatiya Nyaya Sanhita की धारा अट्ठानवे निन्यानवे के मुताबिक कम से कम 7 साल और अधिकतम अधिकतम 14 साल की सजा का प्रावधान है। पहले आईपीसी में इस अपराध के लिए की धारा 361 के तहत अधिकतम 10 साल की सजा दी जा सकती थी, इसमें 4 साल की वृद्धि कर दी गई है। अब जो एक रिमेनिंग ग्रे एरिया यानी कि जिनके ऊपर ध्यान दिया जाना चाहिए था वहां पर हम बात कर लेते हैं, क्योंकि इसमें उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया गया है। देखो, तीनों कानूनों पर सरकार द्वारा दी गई बड़ी घोषणाओं में से एक राजद्रोह को खत्म करना, राजद्रोह ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यह महत्वपूर्ण था क्योंकि मई 2022 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा राजद्रोह कानून के संचालन को लगभग रोक दिए जाने के एक साल बाद आया था, जिसमें मतलब ये थोड़ा हिंदी में अटपटा एक तरीके से, जब भी मैं देखिए क्या होता है कि मैं इस सेम चीज को टाइप करता हूँ और इस टाइप को गूगल ट्रांसलेशन में रख देता हूँ, जैसी मुझे हिंदी मिलती है मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो कई कई बार क्या होता है कि हिंदी बहुत ज़्यादा गड़बड़ा जाती है, मैं फिर उसको चेक भी करता हूँ, बहुत बार चेक भी करता हूँ, लेकिन कई कई बार मुझसे भी रह जाती है, ह्यूमन एरर हो जाता है। तो यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं कि देखिए एक राजद्रोह को हटाने की बात बोली गई, सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली भी थी कि आप इस राजद्रोह को हटा दीजिए क्योंकि यहाँ पर ये एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है, ये खुद सुप्रीम कोर्ट ने बात बोली थी। अब सरकार ने ऑब्वियसली राजद्रोह को हटाया है, लेकिन बड़ी चालाकी से हटा दिया इन्होंने। चालाकी से कैसे हटा दिया, इन्होंने क्या किया, राजद्रोह को इसका नाम बदल के क्या कर दिया, देशद्रोह कर दिया, देशद्रोह कर दिया। हालांकि सरकार ने देशद्रोह के लेकर काफी सारी चीजें जो है वो स्पष्ट की हैं कि भाई कौन कौन इसके अंदर आएगा, लेकिन इसको अभी बरकरार ही रखा है। क्लियर हुआ? आपराधिक कानून लागू होने के साथ दूसरी सबसे बड़ी चिंता है, अगर पीड़ित पुरुष है तो बलात्कार के लिए दंड का मुद्दा क्या होगा। अब ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक मिनट, अरे चल रहा है ना।
हाँ, ये एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू है कि अगर आपने बोल दिया फीमेल के लिए आपने कानून बना दिया, लेकिन अगर कोई मेल है तो मेल के साथ भी तो होता है ना, उनके साथ भी तो गलत काम होते हैं, ऐसा तो नहीं है कि उनको छोड़ दिया जाता है। अगर उनके साथ अगर उनके इच्छा के खिलाफ उनकी उनके साथ शारीरिक संबंध बनाए जा रहे हैं, हमने देखा भी है कि भाई ऐसी चीजें हो रही हैं, तो उनके लिए क्या होगा। तो यहाँ पर आपने 377 धारा जो पढ़ी थी, जहां पर यह बात बोली गई थी अगर कोई दो व्यक्ति अपनी सहमति से सेम लिंग के हैं, अगर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं या अपना यौन संबंध बनाते हैं तो उनको क्रिमिनलाइज एक्टिविटी में नहीं इंक्लूड किया जाएगा। लेकिन अगर किसी ने अपनी इच्छा नहीं दर्शाई, उसके साथ जबरदस्ती किया है, मेल की बात कर रहा हूं, तो वहां पर सिर्फ मेल को यहां पर क्या किया गया, 377 के तहत ही उसको बचाव दिया गया। बाकी महिलाओं के लिए जो चीजें थी वो इन सब चीजें में नहीं शामिल किया गया। महिलाओं के लिए तो बहुत सारे कानून है, लेकिन मेल के लिए वो कानून नहीं है, ये बात बोली गई है। जो जहां पर ये कह सकते हैं कि ये ग्रे एरिया, यहाँ पर ध्यान देने की बहुत ज्यादा जरूरत थी। क्लियर हुआ? तो ये था आज का टॉपिक। आई होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो कानून जो है उनके अंदर क्या-क्या बदलाव हुए हैं, पहले क्या था, अब थोड़ा बहुत नया क्या आ गए होंगे। फिर से बता देता हूँ, देखिए जो अगर आप लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं या आप लॉयर हैं तो आपको ऑब्वियसली ये सब चीज़ें डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। ये डिटेल में नहीं थी आपके लिए तो ब्रीफ में ही है। ये पढ़ने वाले उन बच्चों के लिए जिनको थोड़ा बहुत उनकी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि भारत के अंदर कौन से नए कानून आ गए, थोड़ी बहुत हमें जानकारी भी होनी चाहिए, उनका नाम क्या हो चाहिए, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से उनके लिए वीडियो थी। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी। समझ में आई है तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिए वीडियो को, और ज़्यादा अगर पसंद आई है तो। फिर से पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक चैनल दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video.